Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गेहूँ के आटे से बनने वाली एक मज़ेदार सी रेसिपी, जिसे बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है और ये फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है। आप इसे घर की सामग्री से ही बना सकते हैं, अपने घर पर रखे हुए सामान से ही बना सकते हैं। तो चलिए अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप गेहूँ का आटा लिया है, इसमें अजवाइन ऐड किया है और हींग ऐड किया है और थोड़ा थोड़ा सा पानी लगाते हुए इसका एक डो तैयार कर लिया है और इसे चिकना होने तक गूँथ लिया, जैसा हम रोटी और पराठे के लिए डो लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही। अब इसे ढककर साइड में रख देते हैं पाँच छः मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए। यहाँ पर मैंने चार ग्रेटेड आलू लिए हैं, उसमें ग्रीन गार्लिक ऐड किया है, ग्रीन चिली ऐड किया है, एक प्याज ऐड किया है, हरा धनिया ऐड किया है और छेना ऐड पनीर ऐड किया है, जो घर का पनीर होता है ना वो ऐड किया है। आप चाहें तो मार्केट का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैंने थोड़ी सी अजवाइन ऐड की है, हींग ऐड की है और सॉल्ट ऐड किया है और रेड पास्ता सॉस ऐड किया है। आप चाहें तो कोई और भी स्पाइस यूज़ कर सकते हैं, जो भी स्पाइस आपको पसंद हो, या फिर सॉस भी यूज़ कर सकते हैं, टमाटो सॉस, चिली सॉस या फिर मस्टर्ड सॉस, जो भी आपको पसंद हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए हमारी स्टफिंग अच्छे से मिक्स्ड हो गई है। अब चलते हैं हम अपने आटे की तरफ। हमारा आटा भी काफ़ी अच्छे से सेट हो गया होगा और ये हमारी स्टफिंग तैयार है। हम इसको साइड में रखते हैं और अपने आटे को चेक करते हैं। और देखिए हमारा आटा काफ़ी सेट हो गया है। इसको एक दो बार अच्छे से गूँथ के चिकना कर लेते हैं। अब हम अपने आटे में से पेड़े तोड़ेंगे, हम बॉल साइज़ के पेड़े तोड़ेंगे। अब हम आटे में से बॉल साइज़ के पेड़े बनाएंगे। देखिए मैंने सारे पेड़े बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें राउंड शेप देंगे जैसे हम रोटी के लिए देते हैं। और देखिए मैंने सारे पेड़े तैयार कर लिए हैं। अब हम इन्हें साइड पे रखेंगे और एक पेड़ा लेंगे और उस पर सूखा आटा लगाएंगे। आप चाहें तो ऑयल भी लगा सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे सूखा आटा लगाया है। और हम इसे रोटी की तरह बेल लेंगे, जैसे हम रोटी बेलते हैं बिल्कुल वैसे ही। थोड़ा सा हम इसे पतला ही रखेंगे। अब हम इसे बिल्कुल रोटी की तरह बेल लेंगे। अब देखिए हमारी रोटी बेल करके तैयार है। अब हम इसमें स्टफिंग फिल करेंगे, जो स्टफिंग हमने बनाई थी। अब हम इसमें कट लगाएंगे। हम स्टार्टिंग से लेकर बीच तक कट लगाएंगे। हम इसमें पूरे पे कट नहीं लगाएंगे।
इस तरह से हम इस पर कट लगाएँगे। स्टार्टिंग से लेकर आधे में कट लगाएँगे, पूरे में कट नहीं लगाना है। और देखिए हमारे सारे नाश्ते पे कट लग गए हैं। अब हम इसमें चारों तरफ़ पानी लगाएँगे ताकि ये ऑयल में जाके खुले नहीं। आप चाहें तो इसे बेक भी कर सकते हैं या शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, पर मैंने इसको डीप फ्राई किया है। आप जैसे चाहें इसको वैसे कर सकते हैं। अब हम इसको उठाते हुए इस तरह से फोल्ड कर देंगे। और ये बहुत आराम से चिपक जाएगा। अब साइडों से भी उठाते हुए हम फोल्ड करेंगे। और फिर हम इस नाश्ते को पूरी तरह से फ्रंट तक फोल्ड कर देंगे। इस तरह से हम इसे फोल्ड करते जाएँगे और एक बहुत ही यूनिक सा डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएगा। फटाफट से बन जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसको बनाने में। देखिए कितना सुंदर बनाया, मैं आपको एक और बनाकर दिखाती हूँ। बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने पहले बनाया था, बिल्कुल एक पेड़ा लेंगे, उसको राउंड शेप देंगे। रोटी के आकार का हम इसको राउंड शेप में बेलेंगे और बिल्कुल पहले की तरह ये बन जाएगा। देखिए हमारी रोटी बेल कर तैयार है। अब हम इसमें स्टफिंग फिल करेंगे और स्टार्टिंग से कट लगाएँगे, बीच में कट लगाते हुए आएँगे। स्टार्टिंग से बीच की तरफ़ कट लगाएँगे। बिल्कुल इसी तरह से आपको कट लगाने हैं। अब चारों तरफ़ पानी लगाएँगे और इसको राउंड राउंड घुमाते हुए फ्रंट तक चिपका देंगे जैसे हमने पहले किया था। अब साइडों से इसको चिपकाएँगे, दोनों तरफ़ से इसको फोल्ड करेंगे और बिल्कुल स्टार्टिंग तक इसको फोल्ड करते हुए ले जाएँगे। और देखिए हमारा एक और नाश्ता बनकर के तैयार है। मैं इसी तरह से सारे नाश्ते बनाकर तैयार कर लेती हूँ, फिर आप चलते हैं फ्राई करने की तरफ। देखिए मैंने सारे नाश्ते बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको फ्राई करेंगे। हम इसको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे, वरना ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे। और देखिए मैंने सारा नाश्ता ऑयल में ऐड कर दिया है। अब हम इसको उलट पुलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। हम इसको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे, वरना ये अंदर से कच्चे रह जाएँगे और ऊपर से कलर आ जाएगा। तो आप इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें।
और देखिए इन पे कितना अच्छा सा कलर आने लगा है, ये काफ़ी अच्छे फ्राई होने लगे हैं। हम इनको उलटते पुलटते इसी तरह से फ्राई करते रहेंगे। और देखिए हमारा नाश्ता बन करके तैयार है। अब हम इसको ऑयल में से निकाल लेते हैं। अब हम अपने सारे नाश्ते को टिश्यू पेपर पे निकाल लेते हैं ताकि सारा एक्स्ट्रा ऑयल टिश्यू पर निकल जाए। और देखिए हमारा नाश्ता बन करके तैयार है। देखने में कितना सुंदर लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी है। और आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करें। और ये फटाफट से बनकर तैयार हो जाती है और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है। देखिए कितना क्रिस्पी और क्रंची बना है। मैंने इसको रायते के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो इसे सॉस के साथ या फिर हरी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। देखिए कितना क्रंची और टेस्टी है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। Thank you so much for.